हाई फ्रेंड्स आज की वीडियो में मैं बात करूँगा फिल्म टाइहार्ट के रिव्यूप के बारे में टाइहार्ट ये एक एक्षिन थ्रिलर फिल्म है फिल्म को टेरिट किया है जॉन मैक्टिनर्ड ने और ये फिल्म 1988 में रिलीज हुई थी फिल्म की कास्ट में है एक्टर ब्रूस विलीज, आलन रिक्मान, रेजिनर्ड वेल जॉनसन और पॉनी बैडलिया कहानी फोकस करती है डिटेक्टिव जॉन मैकलेन पर जो क्रिस्मस पर एले आता है अपनी वाइफ और बच्चों से मिलने पर कहानी में ट्विस्स दबाता है जब कुछ आतंगवादी एक ओफिस बिल्डिंग में घुसकर सभी को बंदग बना लेते हैं जिनमें जॉन की वाइफ भी शामिल है तो क्या जॉन सभी को बचा पाता है या नहीं ये चान्ये के लिए तो आपको इस फिल्म को ही देखना होगा जिसका नाम है टाय हाट तो फ्रेंड्स टाय हाट सीरिस की शुरुवाद 1988 से हुई थी जिसके अभी तक करीब 5 पार्ट्स आ चुके हैं और पांचोई पार्ट्स में हमें अक्टर ब्रूस विल्यस ही नजराएं हैं जिनके बिना ये फ्रैंचाइस अधूरी है तो अब आपका ज़्यादा टायम वेस ना करते हुए बात कर लेते हैं फिल्म के प्लॉट के बारे में जो सच में बहुत ज़्यादा इंटरस्टिंग है जिसे बहुत यच्छे तरीके से फिल्म में हमारे सामने प्रिट्सेंट किया गया जिसके लिए तारीफ करने पड़ेगी फिल्म के राइटर स्टीवन इडी सूजा और चैप स्टुवर्ट की जिनों ने फिल्म की स्टोरी को बहुत यच्छे से लिखा है और वहीं बातकरूँ फिल्म के direction की तो चॉन माइक टियरनन की भी तारीफ करने पड़ेगी क्यूंकि फिल्म का direction ला जवाब है और बातकरूँ फिल्म के action की तो फिल्म के action scenes को भी बहुत यच्छे तरीके से picturize किया गया है जो देखने में अच्छे लगते हैं और फिल्म में आपको काफी ज़ादा पसंद आएंगी वहीं बात करूँ आक्टिंग की तो एक्टर ब्रूस विलिस की आक्टिंग भूती ज़ादा बढ़िया है और उनका character भी फिल्म में आपको काफी जादा पसंद आएगा और actor Alan Rickman की acting भी मुझे फिल्म में काफी जादा पसंद आई जिनोंने फिल्म में Hans Gruber के character को play किया था वहीं actor Reginald Will Johnson की acting भी फिल्म में बढ़िया है उन्होंने अपने role को काफी अच्छे से play किया है और बात करूँ बाकी actors की तो फिल्म में उनकी acting ठीक ठाक है क्योंकि फिल्म में उनके पास कुछ खास करने को था नहीं और अब बात कर लेते हैं कि फिल्म बाकी मामलों में कैसी है तो फिल्म का BGM अच्छा है जो normal से लेकर action scenes तक पर perfect suit करता है वहीं फिल्म की editing भी काफी अच्छे से की गई है या फिर यू कहूं कि editing के मामले में भी ये फिल्म पूरी तरीके से पास होती तो overall मेरी नजर में ये एक perfect action film है जिसे आपको जरूर देखना चाहिए बस कुछ scenes के चलते इस film को family के साथ मत देखेगा और ये film Hindi dub में भी available है फिल्म die hard को मैं दूंगा 3.5 stars तो friends ये था film die hard को लेकर मेरा review पर अगर आपने पहले से ही ये film take रखी है तो मुझे comments में जरूर बताना आपको ये film कैसी लगी वीडियो पसंद आया तो वीडियो को like कर देना चैनल पे नए हो तो चैनल को subscribe कर लेना और एक bell icon आएगा उसको भी दवा देना ताकि मैं जब भी कोई नए वीडियो upload करूँ उसका notification आप तक सबसे पहले पहुँचे see you in the next video, bye